नमस्कार फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग Substitution method यानी कि प्रतिस्थापन विधि से इन दोनों equation को हल करके x और y का वैल्यू कैसे निकालेंगे दोस्तों, आइए सीखते हैं। दोस्तों हमारे पास दो equation है, two x plus three y is equals to eleven, इसको मान लेते हैं दोस्तों equation वन, और यहाँ पे है x minus two y is equal to minus twelve, इसको मान लेते हैं equation टू। दोस्तों Substitution method में आपको कोई एक equation से x या y का वैल्यू निकाल के दूसरे equation में पुट किया जाता है, इसी को हम लोग प्रतिस्थापन विधि यानी कि Substitution method कहते हैं। दोस्तों हम लोग समीकरण एक से किसी का मान निकाल सकते हैं x या y का, और उसको हम दो में पुट कर सकते हैं, वहाँ से मेरा कुछ वैल्यू आएगा। या तो हम समीकरण दो से x और y का वैल्यू कुछ निकाल के एक में पुट करें, वहाँ से भी वैल्यू आएगा। हम लोग यहाँ equation दो से x का वैल्यू निकालेंगे दोस्तों, यहाँ से हमको इजी पड़ेगा, आसान पड़ेगा, जहाँ से हमको इजी होगा निकालना वहीं से दोस्तों हम निकालेंगे। तो equation टू से देखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे बाई equation टू या समीकरण दो से, समीकरण दो से। समीकरण दो क्या है दोस्तों, x minus two y is equal to minus twelve. अब यहाँ से किसी का एक का वैल्यू निकालिए, या तो आप y का निकाल लीजिए या तो x का निकाल लीजिए, और उसके बाद दो से लिए है ना तो समीकरण एक में पुट कर देंगे। तो हम देखिए x का निकालेंगे, x is equal to क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस बारह इज पहले से है और इधर जाएगा माइनस टू वाई, इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस से प्लस टू वाई हो जाएगा। यानी कि जो हमारा x का वैल्यू आ गया दोस्तों minus twelve plus two y आ गया दोस्तों। इसको मान लेते हैं equation थ्री। ये जो x का वैल्यू आया है दोस्तों उसको हम रखेंगे equation वन में, टू में नहीं रखना है, वन में रखना है। टू से तो हम इसको बनाए हैं तो वन में रखेंगे। तो अब लिखते हैं x का मान समीकरण एक में रखने पर, x का मान समीकरण एक में रखने पर, इंग्लिश वाले बच्चे लिख सकते हैं the value of x putting in equation one. ठीक है, अब देखिए equation वन क्या है दोस्तों, two x plus three y is equal to eleven. यहाँ से हमको x का वैल्यू रखना है, x कितना है दोस्तों, minus twelve plus two y, तो यहाँ से टू लिखेंगे, x का जगह क्या लिख देंगे, minus twelve plus two y, और इधर क्या है plus three y is equal to eleven. यहाँ से जब सोल्व करेंगे तो यहाँ से y का वैल्यू निकल जाएगा दोस्तों, देखिएगा जरा। अब यहाँ से गुना होगा, दो से दोनों में गुना होगा, दो से पहले माइनस ट्वेल्व में गुना करेंगे तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और माइनस का साइन है तो माइनस लगाएंगे, फिर इससे गुना होगा इसमें वो टू इंटू टू वाई क्या हो जाएगा प्लस फोर वाई, और इधर पहले से क्या है plus three y is equal to कितना हो जाएगा दोस्तों, इलेवन हो जाएगा। अब यहाँ से ये बाई वाला टर्म जुड़ जाएगा दोस्तों तो कितना आ जाएगा Twenty four plus four y plus three y is equal to seven y is equal to eleven. अब यहाँ से आप लिख सकते हैं क्या, सेवन वाई को इधर रहने देंगे और इधर क्या है पहले से पहले से इलेवन है और ये माइनस ट्वेंटी फोर है, जब इक्वल की साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो seven y is equal to क्या हो जाएगा दोस्तों, जब इन दोनों को ऐड कीजिएगा तो फोर वन फाइव और टू वन थ्री यानी कि थर्टी फाइव होगा। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं y is equal to thirty five by seven यानी कि पाँच टाइम कटेगा तो यहाँ से क्या आएगा, बाई का वैल्यू दोस्तों हमारा पाँच आ गया। अब हमको एक्स का मान निकालना है, तो जो हम समीकरण तीन माने हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए इक्वेशन जो तीन माने हैं उसमें अगर हम बाई का वैल्यू पुट कर दे तो आराम से हमारा एक्स का वैल्यू आ जाएगा। तो अब लिखेंगे बाई का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर the value of y is putting in equation three दोस्तों। अब इक्वेशन थ्री क्या है, x is equal to minus twelve plus two y, तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा, minus twelve plus two into y, y का वैल्यू कितना है फाइव है तो टू इंटू फाइव करेंगे, यहाँ से हो जाएगा x is equal to minus twelve plus two five जा टेन। अब इन दोनों को जब सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो x is equal to minus two आ जाएगा दोस्तों। यानी कि इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करने पर x का वैल्यू माइनस टू और y का वैल्यू फाइव आ गया दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलिए और हमसे मैथ्स पढ़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए दोस्तों। और इस बार हम लोग class 10th, इलेवंथ और ट्वेल्थ तीनों क्लास के लिए एनसीईआरटी मैथ सोल्यूशन करवाने वाले हैं फुल कंसेप्ट के साथ। तो हो सके तो आप इस तीनों क्लास में हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।